नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े। आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है जिस कार्यक्रम का नाम है आपके अनुरोध पर। दोस्तों, आपके अनुरोध पर आज मैं आपको बताऊंगा डेंगू ज्वर का आयुर्वेदिक इलाज कैसे करें। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो आपसे अनुरोध है कि आप इसे लाइक करें। वीडियो के नीचे एक रेड कलर का बटन है, आप उसे दबाकर सब्सक्राइब करें। बाजू में एक बेल है, उसे भी दबाएं ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहले ही सब्सक्राइब कर चुके हैं तो मैं आपका दिल से शुक्रिया अदा करता हूं, धन्यवाद करता हूं, आपका अभिनंदन करता हूं कि आप मेरे चैनल को ध्यान से सुन रहे हैं, देख रहे हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें। फेसबुक से कर सकते हैं, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, ट्विटर और भी तरीके से कर सकते हैं, भेज सकते हैं, बता सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, डेंगू ज्वर नाम तो आप सभी सुने ही होंगे, जानते हैं कितनी खतरनाक बीमारी है। तो इसका क्या इलाज है वो मैं बताता हूँ। सबसे पहले आप कॉपी और पेन उठा लीजिए। दोस्तों, हर दवाई को मैं तीन बार बोलूँगा ताकि आप आसानी से लिख सकें। तो पहली दवा है गोदंती भस्म दस ग्राम, गोदंती भस्म दस ग्राम, गोदंती भस्म दस ग्राम, स्फटिक भस्म पाँच ग्राम, स्फटिक भस्म पाँच ग्राम, स्फटिक भस्म पाँच ग्राम, गिलोय सत दस ग्राम, गिलोय सत दस ग्राम, गिलोय सत दस ग्राम, सतोपलादि चूर्ण पच्चीस ग्राम, सतोपलादि चूर्ण पच्चीस ग्राम, सतोपलादि चूर्ण पच्चीस ग्राम, संजीवनी वटी दस ग्राम, संजीवनी वटी दस ग्राम, संजीवनी वटी दस ग्राम, स्वर्ण वसंत मालती रस दो ग्राम, स्वर्ण वसंत मालती रस दो ग्राम, स्वर्ण वसंत मालती रस दो ग्राम। सभी औषधि को मिलाकर चालीस पुड़िया बनाना है आपको। जी हाँ दोस्तों, सभी औषधि को मिला लें अच्छे से बिल्कुल, और फिर चालीस पुड़िया बनाएं। प्रातः नाश्ते और साय भोजन के आधा घंटे बाद शहद या गुनगुने जल से सेवन करना है आपको। फिर से एक बार मैं आपको बता देता हूँ ताकि आप आसानी से समझ सकें। सभी औषधि को बिल्कुल अच्छे से मिलाना और चालीस पुड़िया बनाना है। सुबह और शाम जो है जो है जो है आपको लेना है। भोजन के आधे घंटे बाद आप इसे शहद के साथ या फिर गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं। गिल गिलोय घनवटी चालीस ग्राम, गिलोय घनवटी चालीस ग्राम, गिलोय घनवटी चालीस ग्राम, गिलोय घनवटी चालीस ग्राम। दो दो गोली प्रातः व साय भोजन के बाद गुनगुने जल से सेवन करें। नोट, गेहूं के ज्वर का रस 20 मिलीलीटर, गिलोय रस 20 मिली, घन कुमारी स्वरस 20 मिली, पपीते का रस 20 मिलीलीटर। फिर से मैं आपको बता देता हूँ, गेहूं का ज्वार जो है 20 मिली, गेहूं का ज्वार 20 मिली, गेहूं का ज्वार 20 मिली, गिलोय रस 20 मिली, गिलोय रस 20 मिली, गिलोय रस 20 मिली, घृत कुमारी स्वरस 20 मिली, घृत कुमारी स्वरस 20 मिली, घृत कुमारी स्वरस 20 मिली, पपीते का पपीते के पत्ते का रस 20 मिली, पपीते के पत्ते का रस 20 मिली, पपीते के पत्ते का रस 20 मिली। उपरोक्त सभी को मिलाकर प्रातः और सायं जो है आप इसको लें, विशेष फ़ायदा होगा आपका और आपका बुखार जल्दी उतर जाएगा। सभी लोगों से मेरा ये अनुरोध है कि कोई भी दवाई जो है बिना डॉक्टर की सलाह से ना लें। डॉक्टर जो है आप आयुर्वेदिक डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं और उनसे पूछें और फिर वो जो आपको बताया उस हिसाब से लें, अपने मर्ज़ी से ना लें। आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है मेरा कि जो है दवाई, क्योंकि उम्र के हिसाब से, ये बिल्कुल यंग लोगों के लिए मैंने आपको बताया है, लेकिन ऐसे लोग भी होते हैं जो बच्चे होते हैं और उनको आप ये डोज दे देंगे तो नुकसान पहुंचा सकता है उनको। तो नुकसान वैसे तो आयुर्वेदिक में कुछ भी नहीं है, लेकिन शरीर में गर्मी बढ़ सकती है या फिर ठंड बढ़ सकती है, बहुत कुछ हो सकता है। तो ज़रूर ध्यान रखें, हो सकता है कि आपको जो बीमारी हो ही ना, आप ऐसे भी दवा खा रहे हो तो क्या है डॉक्टर परीक्षण से वो देख के बता देंगे कि आपको है या नहीं है। जो कुछ भी है बिना डॉक्टर सलाह से दवा ना लें। उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो इसी के साथ अपने दोस्त प्रदीप कुमार बागड़े को इस कार्यक्रम से जाने की इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।